दिखाया था, यानी कि यहाँ पर अगेन ये ओवर बॉट जोन पे पहुँचता है तो हो सकता है कि यहाँ से नीचे शेयर में एक गिरावट हमें देखने को मिले और शेयर अगर नीचे गिरता है तो कितना यहाँ से गिरने की पॉसिबिलिटीज़ है। अभी शेयर का प्राइस है 133, जहाँ पर कि इसका आरएसआई है 70 के आसपास, यानी 70 को टच करता हुआ दिखाई देता है। तो हो सकता है कि इसमें एक वापस थोड़ा सा पुल बैक दिखाई दे। शेयर हो सकता है मे बी कि यहाँ 33 से 140 के आसपास तक अभी शॉर्ट टर्म में जाए, लेकिन वहाँ से इसमें एक गिरावट देखी जा सकती है। शेयर यहाँ से गिरता हुआ नीचे आ सकता है, जहाँ पर कि इसका जो सपोर्ट जोन हमें दिखाई देता है वो 125 का है और अगर इसको भी ब्रेक करता है तो 114 के तक पहुंच सकता है, जिसकी संभावनाएं कम ही कम ही दिखाई देती हैं। यानी कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि शेयर यहाँ से गिरता हुआ 125 के आसपास आए और वहाँ पर हो सकता है कि शेयर अगेन यहाँ से एक ब्रेकआउट लेता हुआ ऊपर की ओर जाए। तो यदि आप इस शेयर में अभी नहीं हैं तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए और शेयर को इसको डिक्लाइन होने के पॉसिबिलिटी जहाँ पर दिखाई देती हैं तो यहाँ पर आप इसको 125 और 120 के रेंज पर आने पर इसमें दोबारा से एंट्री कर सकते हैं। Everest Kanto Cylinder Limited का शेयर पिछले लंबे समय से हम देख रहे हैं कि इसमें एक क्लियर ब्रेकआउट आता दिखाई दे रहा है। शेयर का प्राइस जो कि 21 फरवरी 2023 को 68 रुपीज़ के आसपास का था, वो बढ़ कर के हो गया है 134 रुपीज़ का, यानी कि पिछले बीस का यानी कि पिछले छः महीने से कम समय में शेयर ने ऑलमोस्ट डबल का रिटर्न दे दिया है शेयर को और लगातार इसके अंदर अपट्रेंड देखने को मिलता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एनालाइज करेंगे Everest Kanto Cylinder Limited. हम ये जानेंगे कि इसमें इन्वेस्टमेंट करके हमें क्या रिटर्न मिल सकता है यदि हम आज इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। साथ ही इसके रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल को भी जानेंगे और ये देखेंगे कि कहाँ पर हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां पर हम जानेंगे Everest Kanto Cylinder Limited के बारे में। कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं hydrogen cylinder, medical appliances cylinder, breathing air cylinder, aluminium cylinders, CNG, composite cylinder, jumbo cylinders और कंपनी के प्लांट इंडिया के अलावा दुबई, चाइना और यूएसए के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कंपनी के हैं। Everest Kanto Cylinder Limited NSE और BSE दोनों ही एक्सचेंज में रजिस्टर्ड कंपनी है। कंपनी का टर्नओवर 1193 के आसपास में है। पिछले एक साल में शेयर का प्राइस मिनिमम 66 से बढ़कर के 187 के हाई तक गया था और एट प्रेजेंट शेयर का प्राइस है वन थर्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसा।
पी रेशो 20.52 यानी कि बहुत सही अच्छा पी रेशो है यहाँ पर। अर्निंग पर शेयर है 6.42, सेल है 180.32 और फेस वैल्यू है दो रुपये की। साथ ही कंपनी ने पिछले जो डिविडेंड दिया था वो अपने फेस वैल्यू के ऊपर 35% का डिविडेंड दिया था, यानी हर शेयर के ऊपर 70 पैसे का डिविडेंड कंपनी ने दिया था। अगर डिविडेंड हिस्ट्री को देखते हैं तो कंपनी लगातार अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देती आई है। दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार बाईस में और दो हज़ार तेईस में लगातार डिविडेंड देती आई है। उससे पहले भी कंपनी लगातार अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देती आई है। एक साल का अगर चार्ट देखते हैं जहां पर कि हम 50 डीएमए और 200 डीएमए को एनालाइज करेंगे, 50 डीएमए और 200 डीएमए को हम इसके करंट प्राइस से एनालाइज करते हैं तो हम देख रहे हैं कि शेयर का प्राइस 180 से बढ़ से कम होकर के नीचे गिरा था और शेयर का प्राइस टच किया था 66 के आसपास, जो कि लोवेस्ट था। ये 20 फरवरी का था। उसके बाद इसके अंदर शेयर में एक क्लियर अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई देता है और ब्रेकआउट हम देखते हैं कि लगातार इसके अंदर आ रहा है शेयर में। और एट प्रेजेंट जो शेयर का प्राइस है उस पर 50 डीएमए और 200 डीएमए दोनों से ही अप ऊपर शेयर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है हमें। साथ ही पिछले छः महीने का अगर हम चार्ट देखते हैं तो पिछले छः महीने के चार्ट पे हमें दिखाई देता है कि जो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को जो रिटर्न दिया है वो लगभग 55% का रिटर्न दिया है। और शेयर का प्राइस जो कि हमने देखा कि यहाँ पर फरवरी में सिक्सटी एट रुपीज़ के आसपास का था, वो बढ़ कर के हो गया है वन थर्टी थ्री का एट प्रेजेंट। एक नज़र डालते हैं प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर, तो प्रॉफिट एंड लॉस में हम देखें कि जो सेल कंपनी की है उस सेल में जो रिटर्न है जो ट्वेंटी टू मार्च को जो सेल था वो था वन सिक्स सेवन सेवन और मार्च ट्वेंटी थ्री के अंदर है वन टू सेवन फोर। लेकिन इसमें जो सेल को अगर हम देखते हैं तो पिछले अगर हम 2020, 2021, 2022 को देखते हैं तो वहाँ पर सेल के अंदर एक अप ट्रेंड दिखाई देता है। लेकिन पिछले 2022 और 23 को अगर हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर जो सेल की ग्रोथ है उसमें एक डिक्लाइन हमें दिखाई देता है। साथ ही कंपनी के एक्सपेंसेस भी लगातार बढ़ते हुए दिखाई देते हैं और साथ ही कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2000 मार्च 2022 की क्लोजिंग में 399 का था, वो 2023 के मार्च में कम होकर के 161 हो गया है। तो ये एक थोड़ा चैलेंजिंग है कंपनी के लिए। ओपीएम परसेंटेज 24% था मार्च 2022 में, जो अब कम होकर के 13% हो गया है। कैश फ्लो को अगर हम कंसीडर करते हैं तो कैश फ्लो में जो मार्च 2022 को 165 का था वो अब कम होकर 106 हो गया है। ये भी कंपनी के लिए एक चैलेंज है। डेटर डे रेशो जो मार्च 2022 में 49 था वो 53 हो गया, ये भी बड़ा है, तो ये भी कंपनी के लिए एक चैलेंजिंग है। शेयर होल्डर पैटर्न्स को अगर हम देखते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में जो प्रमोटर की हिस्सेदारी है वो 67.39 है, जो ये रिटेन है लंबे समय से। जो 2022-20 को अगर हम देखते हैं 2020 में भी प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 67.39 थी और अभी भी लगातार 67.39 है, ये अच्छी बात है। प्रमोटर हिस्सेदारी बनी, रिमेन बनी हुई है। एफ आई एस का इसके अंदर कंट्रीब्यूशन है पॉइंट थ्री वन, डी I S का है पॉइंट सेवन नाइन, और पब्लिक का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है 31.51% का शेयर होल्डिंग पैटर्न है। एक बार वापस नज़र डालते हैं Everest Kanto Cylinder Limited के चार्ट पैटर्न को, तो हम देख रहे हैं कि इसके अंदर जो हम इसमें एक सिनेरियो तो हम देखें पिछले कुछ समय में, तो हमें क्लियरली इसके अंदर डिक्लाइन दिखाई देता है। ये हमारे पास था 10 या 11 जनवरी को 2022 के अंदर, 11 जनवरी 2022 के अंदर शेयर का प्राइस था 293 के आसपास का। यहाँ से शेयर में एक क्लियर डिक्लाइन आता हुआ दिखाई दिया था, शेयर यहाँ से गिरता हुआ नीचे आया था और अपने एक सपोर्ट लेवल जो कि 133 का था उसको भी इसने टच किया था, लेकिन उसको भी इसने ब्रेक करता हुआ शेयर वापस नीचे लगातार गिरता आया था और इसने एक लो टच किया था अपना शेयर का प्राइस जो था 66 रुपीज़ का 15 फरवरी के आसपास का। लेकिन उसके बाद शेयर में एक अपट्रेंड हमें आता हुआ दिखाई देता है और शेयर बढ़ता हुआ वापस ट्रेंड लाइन को मैं यहाँ ड्रॉ करता हूँ तो 16 फरवरी के बाद शेयर में एक क्लियर ब्रेकआउट आता दिखाई देता है और शेयर का प्राइस ऑलमोस्ट बढ़ करके डबल हो गया है। लेकिन अगर मैं आरएसआई को देखता हूँ तो आरएसआई मुझे क्या बताता है, हम आरएसआई को अगर हम कंसीडर करते हैं यहाँ पर तो आरएसआई के अंदर एक चीज़ क्लियर दिखाई देती है कि जैसे ही आरएसआई 70 को क्रॉस करता है तो वहाँ से शेयर में एक गिरावट हमें दिखाई देती है। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि 10 अप्रैल 2023 को जो आरएसआई था वो 70 को क्रॉस कर गया था, उसके बाद एक डिक्लाइन हमें दिखाई दिया जो आरएसआई 50 के आसपास तक पहुंचा था, वापस के अंदर हमें एक अप ट्रेंड दिखाई देता है। उसके बाद फिर से शेयर का प्राइस 70 को क्रॉस करा था। 70 मीन्स यहाँ पर हाई सेल हमें हाई ओवर बाइंग जोन जो दिखाई देती है, उसके बाद एक क्लियर यहाँ पे सेल आउट दिखाई देता है। अगेन शेयर का प्राइस 50 को आरएसआई को टच करते अगेन अप ट्रेंड दिखाई देता है हमें यहाँ से। ये मैं एक अगेन ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, ट्रेंड लाइन को मैं यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाता हूँ तो ये आपका जो ट्रेंड लाइन है ये अप ट्रेंड का ट्रेंड लाइन है और जैसे ही शेयर 50 को टच करता है वहाँ से इसमें फिर से वो अप ट्रेंड अप ट्रेंड दिखाई देता है, 70 पर नीचे आता है, वापस से 50 के आरएसआई पर पहुँच कर के फिर से एक अप ट्रेंड दिखाता है, वापस ही हमारा 70 को क्रॉस किया है और नीचे पहुंच करके फिर से इसने अप ट्रेंड दिखाई दिया। तो अभी हम देख रहे हैं कि जो शेयर का जो आरएसआई है वो अगेन यहाँ पर 70 को क्रॉस करता हुआ दिखाई देता है, यानी कि यहाँ पर अगेन ये ओवर बॉट जोन पे पहुंचता है। तो हो सकता है कि यहाँ से नीचे शेयर में एक गिरावट हमें देखने को मिले और शेयर अगर नीचे गिरता है तो कितना यहाँ से गिरने की पॉसिबिलिटीज़ है। अभी शेयर का प्राइस है 133, जहाँ पर कि इसका आरएसआई है 70 के आसपास, यानी 70 को टच करता हुआ दिखाई देता है। तो हो सकता है कि इसमें एक वापस थोड़ा सा पुल बैक दिखाई दे। शेयर हो सकता है मे बी कि यहाँ 33 से 140 के आसपास तक अभी शॉर्ट टर्म में जाए, लेकिन वहाँ से इसमें एक गिरावट देखी जा सकती है।
शेयर यहाँ से गिरता हुआ नीचे आ सकता है, जहाँ पर कि इसका जो सपोर्ट जोन हमें दिखाई देता है वो 125 का है और अगर इसको भी ब्रेक करता है तो 114 के तक पहुंच सकता है, जिसकी संभावनाएं कम ही कम ही दिखाई देती हैं। यानी कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि शेयर यहाँ से गिरता हुआ 125 के आसपास आए और वहाँ पर हो सकता है कि शेयर अगेन यहाँ से एक ब्रेकआउट लेता हुआ ऊपर की ओर जाए। तो यदि आप इस शेयर में अभी नहीं हैं तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए और शेयर को इसको डिक्लाइन होने के पॉसिबिलिटी जहाँ पर दिखाई देती हैं तो यहाँ पर आप इसको 125 और 120 के रेंज पर आने पर इसमें दोबारा से एंट्री कर सकते हैं। और आपको इसमें अगर एंट्री करते हैं 125 और 120 के आसपास में तो ये शेयर को वापस कहाँ तक लेके जाएगा। तो मेरा ये मानना है कि शेयर अगर यहाँ से गिर के 120 और 125 तक आता है तो फिर ये एक अगेन एक अप ट्रेंड दिखाएगा और अप ट्रेंड दिखा करके शेयर्स के अंदर जो प्राइस का हमें दिखाई देता है वो शॉर्ट टर्म टारगेट 160 के आसपास का ईजीली पहुँचेगा। यानी कि अगर आप इसमें 125 के और 120 के लेवल पर दोबारा से एंट्री करते हैं तो उसका जो नेक्स्ट टारगेट है वो 160 और 165 के आसपास होगा और वहां से फिर से ये एक बार अगर ब्रेकआउट करता है तो ये शेयर वापस 200 को क्रॉस करता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों साथ ही किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप उस शेयर के बारे में पूरी जानकारी ज़रूर कलेक्ट कर लें, उसी के बाद ही किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि जो शेयर मार्केट है वो वोलेटाइल होती है। शेयर का प्राइस जितनी तेज़ी से बढ़ता है उतनी तेज़ी से नीचे भी आता है, तो इसके अंदर रिस्क बने रहते हैं। तो किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसके सभी रिस्क और रिवार्ड्स को जानने के बाद ही आप शेयर में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.